हमारे पास एक वर्ग या एक स्क्वायर है जिसे कि हमने एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ बराबर हिस्सों में बांटा हुआ है। और जैसा कि हम पहले भी देख चुके हैं, अगर इन नौ हिस्सों में से हम कोई भी एक हिस्सा ले लें, मान लेते हैं चलिए हम ये जो बीच वाला हिस्सा है इसे ले लेते हैं, तो ये हिस्सा कितना होगा इस पूरे का, ये कितने भिन्न को दिखाएगा। तो क्योंकि हम यहाँ पर एक हिस्सा ले रहे हैं कुल नौ हिस्सों में से, इसे हम ऐसे लिख सकते हैं, इसे हम लिख सकते हैं एक बटा नौ, क्योंकि हमने एक बराबर हिस्सा लिया है नौ बराबर हिस्सों में से। तो ये वाला भाग ये एक नौवें के बराबर है। और अगर इसी तरीके से हम और भी हिस्से ले रहे होते यहाँ पे, मान लीजिए अगर हम ये वाला हिस्सा भी ले रहे होते इस वर्ग का, और अगर हम ये वाला छोटा वाला वर्ग भी ले रहे होते, और इसके अलावा अगर मुझे ये वाला भी वर्ग चाहिए, तो अब मैंने यहाँ पर कुल कितने हिस्से छायांकित किए हैं और ये सारे हिस्से इस पूरे का कितना भाग है, ये कितने भिन्न को दिखाते हैं। और क्योंकि हम जानते हैं कि हर एक हिस्सा यहाँ पर, हर एक छोटा वर्ग एक नौवें के बराबर है, तो ये भी एक नौवें हिस्से के बराबर होगा, ये भी एक नौवें के होगा और ये भी एक नौवें के। तो कुल मिलाकर हमने चार भाग नौ भागों में से छायांकित कर लिए हैं। तो हम कह सकते हैं कि ये जो हमारे छायांकित भाग हैं ये चार बटा नौ को दर्शाते हैं। तो चलिए अब चीजों को और मजेदार बनाते हैं और ये वाला आयत लेते हैं और इसे हमने कुल पांच बराबर भागों में बांटा हुआ है। हमारे पास कुल पांच बराबर भाग हैं और मान लेते हैं कि हम यहाँ पर इन पांच बराबर भागों में से कुल पांच बराबर भाग लेना चाहते हैं। ये हमने एक हिस्सा ले लिया, ये दूसरा, ये तीसरा, ये चौथा और ये इन पांचों भागों को हमने ले लिया। तो अब हमारे जो ये छायांकित भाग हैं ये इस पूरे के कितने भिन्न को दर्शाएंगे? तो हम जानते हैं कि हर एक छोटा हिस्सा दरअसल इस पूरे का एक पांचवा हिस्सा है। तो यहाँ पर हर एक हिस्से को हम लिख सकते हैं कि ये एक बटा पाँच के बराबर है। तो अगर हमने एक हिस्सा सिर्फ शेड किया होता तो हम कह सकते थे कि हमने यहाँ पर एक बटा पाँच लिया है, लेकिन क्योंकि हम यहाँ पर पांच में से कुल पांच हिस्से यहाँ पर शेड कर रहे हैं तो ये दरअसल पांच बटा पांच के बराबर हैं। और पांच बटा पांच ये तो एक पूरे के बराबर होता है। यहाँ पर हमने इस पूरे आयत को ही तो छायांकित कर दिया है, यहाँ हमने ये सारा ले लिया है, इसलिए पांच बटा पांच इसे हम कह सकते हैं एक भिन्न की तरह, और ये एक पूरे के ही बराबर है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं और कुछ और सवाल लगाते हैं। और मैं चाहती हूँ कि आप इस वीडियो को यहाँ पे पॉज करें और पेन और पेपर की मदद से या फिर अपने मन में ही ये पता करें कि यहाँ पर जो पूरे दिए गए हैं और इनमें जो हमारे शेडेड हिस्से हैं ये कितने भिन्न को दिखाते हैं, ये कितने फ्रैक्शन को दिखाते हैं।
तो चलिए अब इसे साथ में करते हैं। हमारे पास यहाँ पर ये जो चीज़ है, इसे हमने कुल एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः बराबर भागों में बांटा हुआ है और इन छह भागों में से हमने एक, दो, तीन, चार हिस्से शेड किए हुए हैं। यानी कि ये जो हमारे छायांकित भाग हैं, ये चार बटा छः को दिखाते हैं इस पूरे के। इसी तरीके से हमारा ये जो गोला है यहाँ पर, इसमें कुल एक, दो, तीन, चार, पाँच बराबर भाग हैं और इन पाँच बराबर भागों में से हमने कुल एक, दो, तीन, चार भाग को शेड किया हुआ है। यानी कि ये जो छायांकित भाग हैं, ये चार बटा पाँच हैं इस पूरे के। इसी तरीके से अगर हम इस त्रिभुज की बात करें तो यहाँ पर हमारे पास कुल एक, दो, दो बराबर हिस्से हैं और इन दो बराबर हिस्सों में से हमने दोनों भागों को शेड कर दिया है। यानी कि हमारे पास दो बटा दो है और दो बटा दो ये तो एक पूरे के ही बराबर होता है। ये एक होल या फिर एक पूरे के बराबर होता है। जैसा कि आप देख सकते हैं कि ये जो हमारा त्रिभुज है, इसे हमने पूरी तरह से शेड कर दिया है और ये एक पूरे के ही बराबर है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं इस चित्र की ओर। यहाँ पर आपका मन कर रहा होगा कि यहाँ पर मेरे पास कुल एक, दो, तीन, चार, चार भाग हैं और इन चार भागों में से हमने कुल एक, दो, तीन भागों को शेड कर लिया है। तो यहाँ पर जो हमारे छायांकित भाग हैं वो तीन बटा चार होने चाहिए इस पूरे के, लेकिन ऐसा नहीं होगा। और ऐसा इसलिए नहीं होगा क्योंकि यहाँ पर ये सभी भाग आपस में बराबर नहीं हैं। ये जो लंबा वाला लाल भाग है ये तो इन तीनों से भी बड़ा है। तो हम ये नहीं कह सकते कि यहाँ पर जितने हिस्से हमने शेड किए हैं वो तीन बटा चार के बराबर होंगे। ये बहुत ज़रूरी है कि हमारे सभी भाग आपस में बराबर हों, तभी हम बता पाएंगे कि जो हमारे शेडेड भाग हैं वो उस पूरे के कितने हैं।